तो रहाद दोस्तो आज के इस video में मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि flipkart से shopping कैसे करते हैं flipkart से अगर आप कोई भी समान order करना चाहते हैं तो आप अपने mobile के जड़िए कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में जहें मैं आप सभी को इसी के बारे में पूरी जानकारी देने की कोजिस करूंगा तो आई यह इस वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि प्लेस्टोर में जाकर फ्लिपकार्ट के अप्लिकेशन को अपने मौईल पर इंस्टॉल कर कर देदेना ऐ है तो चलिए जов प्लेस्ट और ऑफन कर लेते हैं सबदोर कार्ने के बाद के बाद यहां पर आप सभी को लिक दीना फिलपकार्ट कार्ण चेहनि को सब्सक्रण को अपने मौईल पर इंस्टॉल करना है यह फ्लिक का उफीसियल अप्लिकेशन है तो इसको जया आपको धयान से अपने मॉटायल पर इंस्टॉल करना है जो नहीं करना है ठीक है तो यहाँ Before मैं पहले से इसको इंस्टॉल कर चुका हो इस अपलीकेशन का लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिसक्रप्सर में भी दे दूँँगा तो वहाँ पर जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो इस अप्लिकेशन को आप बड़े अराम से अपने मोईल पर डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो डाउनलोड करने के बाद जो है इसको खर लीज लाँ इंग्लेस सेलक्ट करने का बाद यहां पर कन्टिनिऊ का जो बटन है इस पर कर देना है क्लिक तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहां पास आपका मोईल नंबर पूछेगा ठीक है तो इसको जो है आप चाहिए तो बैग भी कर सकते हैं तो जैसे बैक करेंगे तो इह जो है आपके मोईल पर कुछ इस framework से open हो जाएगा फिर उसके़ बाद आपँ करना क्या है कि यहार पे तीन लाइनेद दिखाई दे रही है यहां पे क्लिक कर देना है क्लिक करने के बात यहां प माई account को option दिखाई दे रहा है इस पर कर देना है क्लिक जैसे क्लिक करेंगे तो फिर से जो है आप उसी ऑप्सन पर आ जाएंगे तो दोस्तों यहां पर होता क्या है कि यहां पर आपका मुवाइल नंबर पूछता है यहां पर जो सिंपल आपको अपना मुवाइल नंबर भर देना है तो चलिए जो मैं यहा टीपी आएगा और आटोमेटिक जो है आपका एकाउंट यहां पे लॉगिन हो जाएगा ठीक है इसके बाद आपसे भी को कर देना है बैक और हहां पे फ्लिप कार्ट के home page पर चले आना है अब यहाँ पर हुआ क्या है कि हम अपने account पर login कर चुके है अगर आपको flip card से कुछ भी खरीदना है तो सबसे पहले आपको flip card पर login करना पड़ेगा तब ही आप यहाँ पर समान खरीद सकते हैं नहीं तो आप नहीं खरीद पाएंगे तो login करना जरूरी होता है उसके बाद दोस्तों करना क्या होता है कि जो आपको समान खरीदना है उस समान को यहाँ पर लिख कर सर्च कर देना है तो मैं यहाँ पर आप सभी को एक mobile order करके दिखाने वाला हूँ तो यहाँ पर कर देता हूँ और इस mobile का नाम है POCO X3 PRO लिखने के बाद चाहिए आप सभी को कर देना है सर्च जो भी समान आप खरीदना चाहते हैं उसका नाम जो है यहाँ पर ऊपर की तरफ लिख देना है सर्च बार में आपको टाइप कर देना है और फिर उसके बाद जो है सर्च कर देना है जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप से पूछेगा allow location access तो इसको हम अभी not now पे कर देते हैं तो दोस्तो कुछ इस प्रकार से POCO X3 PRO मोवाईल हमारा दिखाई देना सुरू हो चुका है तो मैं जो है यह पहला वाला जो मोवाईल है जिसकी कीमत 15,999 रुपए है इसको order करके आप सुभी को दिखाने वाला हूँ तो चलिए जो है इसको कर लेते हैं हम select select करने के बाद जो है आप यह देख सकते हैं कि मोवाईल का photo जो है यहाँ पे दिया हुआ है इसकी कीमत यहाँ पास है और भी कुछ जानना है इस मोवाईल के बारे में तो नीचे के तरफ आएंगे तो आप इस मोवाईल के बारे में पूरी जानकारी जो है यहाँ पर पढ़ सकते हैं ठीक फिर उसके बाद जो है इस smart phone को इस मोवाईल को खरीदने के लिए आप से भी कर यहाँ पास buy now का option दिखाई दे रहा है इस पे कर देना है click तो जैसे ही click करेंगे तो यहाँ पे आप से पूछेगा कि क्या इस मोवाईल के साथ आप tempered glass या back cover लेना चाहते हैं तो यहाँ पास add पे click करके इसको जोड़ सकते है back cover की price जोए 143 रुपए है और tempered glass की कीमत जोए 152 रुपए है तो मैं जोए यह दोनों चीज नहीं लेना चाहता तो यहाँ पे जोए simple नीची की तरफ यहाँ पास orange color का लिखा है skip and continue यह वाली button है इस पे कर देना है click तो जैसे click करेंगे तो यहाँ पे आपसे पूछेगा कि क्या आप इस location को allow करना चाहते है तो मैं यहाँ पे फिर से delay कर देता हूँ ठीक है और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे अपना address देना पड़ेगा तो हमको जो mobile मंगा रहे हैं उसको किस address में मगाना है नाम के बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा आपका mobile नमबर तो जो हमारा mobile नमबर पहले वाला था वो जो यहाँ पे पहले से ही डला हुआ है अगर आप इसको बदलना चाहते हैं तो यहाँ पे click करके इसको बदल सकते हैं फिर उसके बाद यहां पर आपसे पूछेगा आपका pin code तो pin code कैसे आप ला सकते हैं इसके लिए जो use my location का जो यह option है इस पर कर देना है click click करने के बाद यहां पर सबसे उपर वाला option allow only यह वाला option को select कर लेना है तो यहां पास जो आप देख सकते हैं कि हमारा जो address है वो आ चुका है confirm का यह option दिखाई दे रहा है इस पर कर देना है click दोस्तो use my location यहां पर जैसे ही आप click करेंगे तो आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि आपके जो mobile का GPS है वो चालू होना चाहिए तो इसको कैसे आप देख सकते हैं इसको जो है आप notification में जाकर देख सकते हैं आप आस जो है आप देख सकते हैं कि मेरा जो location है वो यहां पास मैंने बंद कर दिया और यह देखिए यहां पास जो मैंने चालू कर दिया तो जैसे यह आप use my location वाले option पर click करेंगे तो आपका pin code जो है automatic यहाँ पर आ जाएगा फिर उसके बाद जो है automatic आपका प्रदेश भी जो है select हो जाएगा और यहाँ पर city भी जो है आ जाएगी उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आप सभी को अपना address भरना पड़ेगा ठीक है तो house number यहाँ पर building number पूछ रहा है तो यहाँ पर जो है मैं simple अपने सहर का नाम लिख देता हूँ ठीक तो यहाँ पर जो मैंने पाली लिख दिया है दोस्तों यहाँ पर जो आप सभी को अगर किसी गाउं में रहते हैं या किसी गली महले में रहते हैं तो उस गली या महले का नाम जो यहाँ पर simple लिख देना है ठीक है फिर उसके बाद जो यहाँ पर नीचे के तरफ आप से पूछेगा कि यह address घहर का है आपके office का है यह address हमारा है वो घर का है तो हम home select कर लेते हैं select करने के बाद पर जो save address का जो यह option है नीचे की तरफ यहाँ पे जो आप सभी को कर देना है click तो जैसे click करेंगे तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि आपका एड्रेस जो यहाँ पे दिया हुआ है और फिर उसके बाद जो हैं आपका मोवाइल है और इसकी कीमत दिखाई दे रही है अब जो है आपको क्या करना है कि आपकर नीचे के तरफ कंटिन्यू का जो अपसन दिखाई दे रहा है इस पे जो है आपको कर देना है क्लिक तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप सभी को पेमेंट करने को बोलेगा तो आप पैसा कैसे देंगे तो यहाँ पर आप सभी को बहुत सारे आपसन मिल जाते है एक उप्जन यूपी आई का वॉलेट जाते हैं यहाँ पर लास्ट में मिलता है कैस ओन डिलिवरी का इसका मतलब यह होता है कि अगर आपने समान ओर्डर किया तो आपका समान जब आपके घठ पे आएगा तभी जैसा देना पड़ेगा ठीक है तो मैं जो है cash on delivery वाला payment option जो है select कर लेता हूँ तो यहाँ पर जैसे यह आप cash on delivery select कर लेंगे तो place order का जो यह option है इस पर आप सभी को simple कर देना है click तो जैसे click करेंगे तो यहाँ पास आप सभी को 815 जो लिखा है इसको यहाँ पर type कर देना है ठीक है तो मैं जो यहाँ पर जो भी चीज़ लिखा हो उसको जो यहाँ पर type कर देना है type करने के बाद जो confirm order का जो option दिखाई दे रहा है इस पर click कर देना है तो दोस्तों यहाँ पास हमने अपना order complete कर लिया है तो आप देख सकते हैं कीजिए जो हमारा ओडर है यह 25 अक्टूबर तक हमारे घर पर आएगा यहां पर पेमेंट ऑप्सन जो हमने कैस ओन डिलिवरी सेलेक्ट किया है एक हाथ से पैसा दीजिए और एक हाथ से समान लीजिए तो दोस्तों इस वीडियो में कि वहले इतना ही था उमीद करता हूं यह वीडियो जाए आप सभी को पसंद आई होगी अच्छी लगे तो लाइक करिए खुछ भी कहना हो तो आप इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में लग सकते हैं और चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो आप सस्क्राइब कर सकते हैं मिलते हैं कि वीडियो में तब तक के लिए सुक्रिये दोस्तों धन्नावाज जाहिन